उन्नीस बीस दस अस्सी फ्रेम रेट की वीडियो को Edius प्रॉपरली प्ले नहीं कर रहा है, रुक रुक कर चल रहा है, प्ले करने में buffering कर रहा है, तो उसी का सोल्यूशन लेके आया हूँ। उसी की एक सेटिंग आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आज मैं आप लोगों के साथ हूँ। दोस्तों, बस एक छोटी सी सेटिंग और आपका वीडियो विदाउट buffering बहुत ही स्मूथली चलेगा और आपको काम करने में बहुत मज़ा आएगा। दोस्तों, आज की डेट में फुल एचडी जो वीडियो रिकॉर्ड होता है, कई दफ़े कई मेरे दोस्तों के पास सिस्टम इतना हैवी या इतना अच्छा नहीं होता है कि वो फुल एचडी वीडियो को Edius में बहुत ही स्मूथली प्ले करे। दोस्तों, जब आपका वीडियो बहुत स्मूथली प्ले नहीं हो रहा है तो उस स्थिति में आप क्या करेंगे, आज मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ। बस एक छोटी सी ट्रिक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको video pasand आएगा। video pasand आए तो video को like share comment करें और channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर दें। दोस्तों, आप video को लाइक और कमेंट ज़रूर करते हैं, लेकिन मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट और करना चाहता हूं, प्लीज़ आप लोग के ग्रुप में, हमारे भाई लोगों के सभी फोटोग्राफर्स के आज की डेट में ग्रुप्स होते हैं, प्लीज़ मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को आप अपने ग्रुप में एक बार शेयर ज़रूर करें। आशा करता हूं आप एक ग्रुप में मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे। अगर दोस्तों आपको video pasand आए, वीडियो अच्छा लगे, वीडियो जानकारी वाला लगे तो ही शेयर करें, क्योंकि दोस्तों हमारे जैसे कई और लोग हैं जिनको छोटी-छोटी बातों की जानकारी नहीं होती है, क्योंकि हम एडिटिंग के दौरान छोटी-छोटी बातों को नज़रअंदाज कर देते हैं। हम देखते हैं कि यार हमें एडिटिंग करनी है, यार कैसे होगा, हमें लोगों का काम देना है, वो कैसे होगा। तो दोस्तों उस स्थिति में छोटी-छोटी जानकारियाँ होना बहुत ज़रूरी है। आज की डेट में कुछ न कुछ नया करना ज़रूरी है। आज की डेट में क्रिएटिविटी बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि हम एक ही लाइन पे चल रहे हैं। दोस्तों, एक ही लाइन पे चल के हम कुछ नहीं कर सकते ज़्यादा। आज की डेट में कस्टमर की डिमांड बहुत नई है, बहुत अलग है। तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी जानकारी लेकर आ रहा हूं कि आपका वीडियो विदाउट buffering आसानी से कैसे प्ले होगा। Hello dosto, मैं हूं बलवंत सिंह खाती और स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Khati G mixing wale। दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ और सुखी होंगे। आप लोगों के आशीर्वाद से, आप लोगों की दुआ से मैं सपरिवार बिल्कुल कुशल से हूं। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि मैं अपना Edius को पहले से ही ओपन करके रखता हूं, ओपन करके आपको बताता हूं कि वो कौन सी सेटिंग है जिससे आप अपने Edius में बिना किसी रुकावट बहुत ही आसानी से मिक्सिंग कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं अपना Edius मैंने ओपन कर लिया है। अब आप देखेंगे दोस्तों, मेरे सामने एक सॉन्ग है और सॉन्ग वो है जो कि काफ़ी लेयर वाला है, जिसमें हमारी वीडियो रुक रुक के चलती है। जैसे ही हम वीडियो प्ले करते हैं, जहां पर हमारा टाइमलाइन का कर्सर चलता है उसी के ऊपर आप देखेंगे रेड लाइन एक आ जाती है। रेड लाइन आने का मतलब है कि हमारा प्रोजेक्ट हैवी है, जिसको हमारा सिस्टम सपोर्ट नहीं कर पा रहा है।
तो दोस्तों इस स्थिति में हम क्या करते हैं, दोस्तों ये तो रहा एक सॉन्ग, सॉन्ग में काफ़ी लेयर होती है, जिस कारण से हमारा सिस्टम कितना भी अच्छा क्यों ना हो कहीं ना कहीं ज़रूर रुक जाता है। लेकिन जब हम मिक्सिंग करते हैं दोस्तों, उस दौरान हमारा सिस्टम अगर ये स्थिति में आ जाए तो हमारा बड़ा मूड ख़राब होता है। उस स्थिति में हम क्या सेटिंग करें कि हमारा जो वीडियो है, जो हम मिक्सिंग कर रहे हैं, वो बहुत ही आसानी से और स्मूथली चले और हमारा एडिटिंग का काम जल्दी से कंप्लीट हो जाए। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में सपोज then आप अमेजन करें कि आप ये मिक्सिंग कर रहे हैं और मिक्सिंग करने के दौरान आपका वीडियो काफ़ी रुक रुक कर चल रहा है, या कभी किसी का ड्रोन का डाटा जो होता है वो काफ़ी हैवी होता है ड्रोन का डाटा, तो वो भी कभी रुक रुक कर चलता है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में क्या करते हैं, हम जाते हैं अपनी सेटिंग में। दोस्तों आप देखेंगे जहां पर आपका प्रीव्यू विंडो आ रहा है, उसी के ऊपर आपको दिखाई देगा सेटिंग। जैसे ही आप सेटिंग को क्लिक करेंगे दोस्तों, सेटिंग को क्लिक करते ही आपके पास बहुत सारी सेटिंग दिखाई देंगी, जैसा कि system setting, user setting, project setting, sequence setting and change profile setting. तो दोस्तों हमें करना है प्रोजेक्ट सेटिंग, क्योंकि हमारा प्रोजेक्ट जो है काफ़ी हैवी है। तो दोस्तों जैसे ही आप प्रोजेक्ट सेटिंग को क्लिक करेंगे, आपके सामने एक नया पॉपअप विंडो दिखाई देगा। उस पॉपअप विंडो को अगर आप ध्यान से देखेंगे कि वीडियो का फ्रेम साइज, फ्रेम रेट और एक्सेप्ट रेटियो, ऐसी कई सारी चीज़ें हैं। अगर आप ध्यान से देखना चाहते हैं तो आप इसको ध्यान से रीड कर सकते हैं। दोस्तों आप देखेंगे हम जिस पर मिक्सिंग कर रहे हैं वो हमारा फ्रेम रेट है उन्नीस बीस दस अस्सी का, जिस पर हमारा वीडियो बिल्कुल भी आसानी से नहीं चल रहा है और हमारी मिक्सिंग नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों आप देखेंगे कि यहीं पर नीचे आपको दिखाई देगा चेंज करंट सेटिंग। इस चेंज करंट सेटिंग को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको एक नया पॉपअप विंडो दिखाई देगा। उस नए पॉपअप विंडो में भी आपको दिखाई देगा कि आपका वीडियो का प्रीसेट क्या है, ऑडियो का प्रीसेट क्या है और तमाम कई चीज़ें यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। यहाँ आपको किसी को कुछ नहीं छेड़ना है, आपको अपना फ्रेम रेट यहाँ देखना है दोस्तों। वीडियो प्रीसेट उन्नीस बीस दस अस्सी पच्चीस पी। तो दोस्तों इसी के सामने हमें क्लिक का एरो दिखाई दे रहा है। जैसे ही हम इसे क्लिक करेंगे तो हमें कई सारे फ्रेम रेट दिखाई देंगे। आप इस तरफ सेटअप को कुछ न छेड़ें, आप यहाँ देख लें जो हमारा फ्रेम साइज है उन्नीस बीस दस अस्सी, जो हमारा प्रोजेक्ट भी इसी पे बना हुआ है, तो हमारा वीडियो स्मूथली नहीं चल रहा है। उस स्थिति में आप देखेंगे यहाँ पर एक एरो का निशान दिया गया है, उस एरो को आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कई फ्रेम साइज दिखाई देंगे दोस्तों। उस फ्रेम साइज को आप देखेंगे दोस्तों तो जहाँ तक एचडी वाला ऑप्शन है उस एचडी वाले ऑप्शन तक ही हमारे काम है। नीचे को एसडी पॉल वाले जो ऑप्शन है वो हमारे अब किसी काम के नहीं हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप देखेंगे एचडी वाले में सबसे आखिरी में आपको दिखाई देगा 960 बाई 720 25 पी। आप इसको क्लिक कर लें और इसको क्लिक करने के साथ ही आप इसे ओके कर लें और ओके करने के कम से कम 2-3 सेकंड आप रुक जाएं, आपका फ्रेम साइज चेंज हो जाएगा। जैसे ही आपका फ्रेम साइज चेंज होगा तो आपको अपने टाइमलाइन पर दिखाई देगा कि आपका जो वीडियो है वो कुछ चेंज हो रहा है, क्योंकि वो वीडियो अपने फ्रेम रेट को चेंज कर रहा है।
तो दोस्तों दो तीन सेकंड रुकने के बाद जैसे ही आपका फ्रेम रेट यहाँ चेंज हो जाए प्रोजेक्ट में, तो आप देखेंगे आपका वीडियो काफ़ी स्मूथली चलने लगेगा, कहीं पर आपका वीडियो नहीं रुकेगा दोस्तों, बहुत आसानी से आपका वीडियो चलने लगेगा। और वीडियो चलने के दौरान दोस्तों आपको दिखाई देगा कि आपकी पिक्चर क्वालिटी थोड़ा सा डल हो गई है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आप घबराएं नहीं, आपकी वीडियो क्वालिटी वही रहेगी जिस फ्रेम रेट में आपने प्रोजेक्ट क्रिएट किया था। तो दोस्तों जैसे ही हमने प्रोजेक्ट सेटिंग चेंज की तो हमारा वीडियो आप देखेंगे बहुत ही स्मूथली चलने लगेगा, आपका एडिटिंग बहुत ही आसानी से होने लगेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया ये एक सॉन्ग प्रोजेक्ट है, सॉन्ग प्रोजेक्ट काफ़ी हैवी होता है, तो इसलिए ये इस स्थिति में भी थोड़ा सा आपको दिक्कत करेगा, क्योंकि हमें गाने के दौरान जो हमारा सॉन्ग का प्रोजेक्ट होता है, जब भी हम सॉन्ग क्रिएट करते हैं अपनी मूवीज़ में लगाने के लिए, अपनी मिक्सिंग में लगाने के लिए, उस दौरान हमें, मुझे नहीं लगता कि हमें इसे प्ले करके देखना होता है, क्योंकि हमने एज it is यही सॉन्ग आगे अपनी वीडियो के पीछे हमने पेश कर देना है। तो इसीलिए दोस्तों इसमें ज़्यादा हमारे सीक्वेंसेस होते हैं, ज़्यादा लोड होता है, तो ऐसी स्थिति में आपका सॉन्ग आपका फ्रेम रेट चेंज करने के दौरान भी शायद कहीं पर buffering करेगा। तो इससे आपने घबराना नहीं है। आप ये ना सोचें कि खाती जी भैया ने तो हमें खाली बेवकूफ़ बना दिया, ऐसी स्थिति में नहीं है दोस्तों। वो लोग हैं जो कभी-कभी लैपटॉप पे अपनी एडिटिंग करते हैं, वो लोग हैं जो छोटे सिस्टम पे अपनी एडिटिंग करते हैं, मैं उन लोगों के लिए ये बात बता रहा हूँ दोस्तों, और शायद वही भाई लोग मेरी ये वीडियो भी देख रहे होंगे। तो दोस्तों एडिटिंग वाला जो आपका काम है, वीडियो आपका बहुत स्मूथली चलेगा। जैसा कि आपने पूरा मिक्सिंग कंप्लीट कर दिया है, मिक्सिंग कंप्लीट करने के बाद अब आती है दोस्तों रेंडरिंग की बारी। जैसे ही हम रेंडरिंग के लिए आते हैं दोस्तों, आपको मालूम है कि हमारी वीडियो का तो पिक्चर क्वालिटी काफ़ी डाउन है। जैसे ही आपने एडिटिंग कंप्लीट कर ली दोस्तों, एडिटिंग कंप्लीट करने के बाद आपको फिर से उसी सेटिंग पर आ जाना है, प्रोजेक्ट सेटिंग पर आ जाना है और चेंज करंट सेटिंग को क्लिक कर लेना है। और फिर से आपका जो फ्रेम रेट यहाँ पर था उन्नीस बीस दस अस्सी, जो कि अभी हमने चेंज किया है, तो इसको हम क्लिक करेंगे और फिर से उन्नीस बीस दस अस्सी पच्चीस पी को क्लिक कर लेंगे और ओके कर देंगे और दो तीन सेकंड देखेंगे। जैसे ही दो तीन सेकंड होता है, हमारा जो प्रोजेक्ट है अपने को फिर से उन्नीस बीस दस अस्सी फ्रेम रेट पर ले आता है। तो जैसे ही हमारा फ्रेम रेट फिर से उन्नीस बीस दस अस्सी हो जाए तो आप अपनी रेंडरिंग, अपनी एक्सपोर्टिंग आसानी से कर सकते हैं। आपकी वीडियो की क्वालिटी एक परसेंट भी दोस्तों डाउन नहीं होगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपकी समझ में आ गया होगा कि आप अपनी वीडियो को Edius में आसानी से प्ले कैसे करते हैं। जिन भाइयों के पास छोटा सिस्टम है, ज़्यादा हैवी सिस्टम नहीं है, या कई भाई लोग लैपटॉप पर काम करते हैं, तो वीडियो हमारे टाइमलाइन पर buffering के साथ चलता है, जिसको एडिटिंग करने में हमारी समझ में भी नहीं आता और हमें काम करने का दिल भी नहीं करता है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आप अपना फ्रेम रेट चेंज कर लें और एडिटिंग होने के बाद रेंडरिंग के दौरान फिर से आप अपना फ्रेम रेट वही उन्नीस बीस दस अस्सी पच्चीस पी को क्लिक करके सेट कर दें और उसके बाद आप अपनी एक्सपोर्ट करें या रेंडरिंग करें।
दोस्तों आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और वीडियो अगर आपको पसंद आ जाए तो आपसे एक रिक्वेस्ट है जो मैंने पहले भी की थी कि प्लीज़ अपने एक ग्रुप पर शेयर कर दें अगर वीडियो पसंद आता है तो। वीडियो देखने के लिए thank you so much.